हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। तो मैंने आपको भी एक वीडियो से, इसी वीडियो के पहले मैंने आपको बताया था कि मैं जो टूल के बारे में मैंने डिटेल दिया था फ्रेंड्स, कि मैं अनलॉक टूल के बारे में मैंने वीडियो बनाया था। तो अगर आपने नहीं देखा है तो जाइए आई बटन में अनलॉक टूल के बारे में वीडियो को भी वॉच कर लीजिए। बट मैं फ्रेंड्स बताना चाहूँगा कि वो जो मैंने बोला था कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिकल वीडियो देने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास एक रेडमी का फ़ोन है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। रेडमी का हमारे पास एक फ़ोन है Redmi 8A। आप तो मॉडल नंबर आप यहाँ से जाएंगे तो आप प्रॉपर यहाँ पे मॉडल नंबर भी सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे, ये देख सकते हैं यहाँ पे इस मॉडल नंबर को आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये किसी यूज़र का एक फ़ोन है जो कि इसमें देख सकते हैं mi account यहाँ पे लगा हुआ है, दिस डिवाइस इज़ लॉक्ड. मैं यहाँ पे एफ आर पी नहीं बताऊँगा, एफ आर पी भी इसकी नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी। बट अगर क्योंकि जीमेल mi account लगा है तो जाहिर सी बात है फ्रेंड्स इसमें mi account F R P भी लगा होगा। तो फिलहाल जो हमारा आज मोटिव है वो है mi account का। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और इसमें जो एक प्रॉब्लम थी कि फ्रेंड्स इसमें आ, वापस से आप कहते हैं कि वो लग जाता है कि आ, मैं इसमें बात करूं कि वापस से जैसे ही हम wifi connect करते हैं तो फिर से mi account लग जाता है। तो ये जो प्रॉब्लम है मैं आपके सामने वाई wifi connect करके दिखाऊंगा कि इसमें mi account वापस से लग रहा है कि नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और ये मैं अनलॉक टूल से आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इजीली तरीके से mi account remove कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपने देखा कि मैंने आपको अब दिखाया कि हमारे पास Xiaomi का फ़ोन था जो कि Redmi का ये एट ए था जो मॉडल, जो कि यहाँ पे mi account जैसा कि आपने देखा यहाँ पे लगा हुआ है फ्रेंड्स। तो अब हम इसे करने वाले हैं अनलॉक टूल से अनलॉक। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो मैं टूल को करता हूँ ओपन फ्रेंड्स, क्योंकि अभी मैंने इससे पहले जस्ट अनलॉक पे ही वीडियो बनाया था कि इस टूल को आप कैसे क्या करते हैं, सारा चीज़ मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे बताया हुआ था फ्रेंड्स। तो ये टूल हमारा, इस टूल को मैंने, अगर आपने नहीं देखा है वीडियो इस टूल की डिटेलिंग की तो आई बटन पे जाइए और वहाँ पे मैंने इस टूल का फुल डिटेल दिया है कि कैसे इसको एक्टिवेट करना है, कैसे रजिस्टर्ड करना है, सारा चीज़। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमने बोला था कि आपको यहाँ पे मैं इसका, इस टूल का आपको मैं प्रैक्टिकल वीडियो देने वाला हूँ और लाइव प्रैक्टिकल वीडियो मैं आपके सामने एक दे रहा हूँ। ये मेरा अनलॉक टूल पे पहला वीडियो है, प्रैक्टिकल वीडियो। तो मैंने टूल पे बताया बस नहीं है, मैंने प्रैक्टिकल वीडियो आपके सामने मैं दे रहा हूँ यहाँ पे। तो दूसरी चीज़, इसमें क्वालकॉम सीपीयू है, तो क्वालकॉम है तो इसमें टेस्ट पॉइंट होगा। तो टेस्ट पॉइंट को आपको कैसे फाइंड करना है मैं इस टूल के माध्यम से ही आपको बताऊंगा कि किसी भी मोबाइल का टेस्ट पॉइंट कैसे फाइंड करना है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर बने रहें, मैं आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से बताने वाला हूँ फ्रेंड्स। तो इसके साथ साथ आपको यहाँ पे एक ट्वीज़र लेना होगा, क्योंकि इस टेस्ट पॉइंट पर आपको टच करना पड़ेगा तो ट्वीज़र की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड्स। तो फिलहाल ये हमारा टूल ओपन हो जाए, और टूल ओपन हो जाता है तो फिर हम यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। हाँ, टूल हमारा ओपन हो जाएगा फर्स्ट, और उसके बाद ये देखिए ये हमारा टूल फ्रेंड्स ओपन हो चुका है। मैं इसको थोड़ा करूँगा साइड। ये देखिए ये टूल हमारा ओपन हो चुका है, अनलॉक टूल। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हमें करना क्या है, मैं सारा चीज़ सबसे पहले हमें इसका टेस्ट पॉइंट ढूंढना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो टैब है ये किसी भी मॉडल का टैब नहीं है, यूनिवर्सल टैब है। मैं आपको पहले बताना चाहता हूँ। आप यहाँ पे जा करके सबसे पहला आप यहाँ पे डिवाइस मैनेजर खोल सकते हैं, जिससे आपको ये पता चलेगा कि हमारा पोर्ट बना रहा है कि नहीं। दूसरी चीज़, आप यहाँ पे जाने के बाद टेस्ट पॉइंट, टेस्ट पॉइंट जाने के बाद आपको देख सकते हैं अपना मॉडल नंबर Xiaomi, और यहाँ पे हम देखेंगे कि एट ए का टेस्ट पॉइंट है कि नहीं, Redmi 8a। आप प्रॉपर मॉडल वाइज भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे नोट 8 है, Redmi 8a, 7, Redmi 7, अगर आपको कहीं दिख रहा हो तो Mi8 नहीं है, सिक्स, एम आई सिक्स मैं डाल ही देता हूँ, Redmi 8, Redmi 8 है। बाकी मैं एट ए नहीं है तो मैं 8 को ही सर्च कर लेता हूँ फ्रेंड्स, जैसा कि है मैं यहाँ पे इसको ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद ये देखिए तो एट ए। और मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, क्योंकि इतनी अच्छी क्लियर पिक आपको कहीं देखने को जल्दी नहीं मिलेगी। तो ये वही फ़ोन है जैसा कि देखिए मैंने खोल के रखा हुआ है। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये 8 है बट एट ए सेम है। मैं बताना चाहूँगा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये देखिए 4 पॉइंट बने हुए हैं, बैटरी कनेक्टर के पास 4 पॉइंट बने हुए हैं। यहाँ पे नीचे के 2 पॉइंट टेस्ट पॉइंट है, तो सेम इसमें भी है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आप यहाँ पे देख सकते हो नीचे के जो 2 पॉइंट है ये टेस्ट पॉइंट है। तो मैं सारा वीडियो आपके सामने लाइव बनाता हूँ फ्रेंड्स, तो आप कैसे इसको टेस्ट पॉइंट भी ढूंढना है। बट अगर हमारे चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बताएं कि हमारी जो ट्रिक है हमारा कैसा लगता है आपको, अपना भी एक्सपीरियंस आप शेयर करें। तो चलिए, तो अब हम इससे पहले तो सबसे पहले फ़ोन को हम कर लेते हैं कनेक्ट। उसके बाद सबसे पहले हमें जाना है एम आई। एम आई में जाने के बाद हमें जाना है सिक्योरिटी पे जाना है। सिक्योरिटी पे जाने के बाद यहाँ पे हमें अपना मॉडल सेलेक्ट कर लेना है Redmi 8A। तो यहाँ पे हम अपना मॉडल सेलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए Redmi 8A हमारे यहाँ पे दिख रहा है, 8B है और 8A है, दोनों सेम है, पर हमारे पास अगर प्रॉपर मॉडल है तो हम प्रॉपर मॉडल को ले लेंगे। तो जैसे हमने Redmi 8A को कर दिया तो यहाँ पे हाईलाइट हो चुका है। हाईलाइट यहाँ पे आप क्या क्या कर सकते हो, इरेज एफ आर पी भी वन क्लिक में आप यहाँ कर सकते हो, फैक्ट्री सेट कर सकते हो, और यहाँ पे जो मेन है हमारा रिसेट डिसेबल एम आई क्लाउड। तो चलिए पहले हम फ़ोन को कर देते हैं कनेक्ट फ्रेंड, उसके बाद यहाँ पे हम आपको सारी चीज़ें करके दिखाएंगे।
सबसे पहले आपको फ़ोन को कर देना है कनेक्ट। तो मैं फ़ोन को बेसिकली तरीके से कर देता हूँ कनेक्ट फ्रेंड्स, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो हमने फ़ोन को कर दिया है कनेक्ट फ्रेंड्स। मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारा पोर्ट बना कि नहीं बना। तो ये देखिए, हम पोर्ट पे जाएंगे। पोर्ट पे जाने के बाद देख सकते हैं कि यूडी लोडर एसेस हमारा यहाँ पे बन चुका है। अब हमें सिंपल और सिंपल हमने मॉडल सेलेक्ट कर लिया है, फ़ोन को कनेक्ट कर दिया है और सिंपल हम यहाँ पे कर देते हैं reset mi account disable. तो ये जो आती थी प्रॉब्लम्स की फ्रेंड की बाहर से वाईफाई फिर से कनेक्ट करते थे तो वापस इसमें कनेक्ट हो जाता था, फिर से हमारा mi account लग जाता था। तो यहाँ पे मैं देखूंगा कि mi account लगता है कि नहीं लगता है फ्रेंड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ड्राइवर कंप्लीट हो चुका है, हाई स्पीड डाटा ये भी कंप्लीट हो चुका है, स्वामी, और यहाँ पे हमारा प्रोसेस चल रहा है ओके। और यहाँ पे देख सकते हैं सारा चीज़ ऑथ यहाँ पे कंप्लीट है, Emmc है, यहाँ पे सब कुछ आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ओके। मॉडल नंबर भी आ गया आपको Redmi 8A dual. ये हमारा यहाँ पे इरेज FRP भी इन्होंने कर दिया है। मैं एक्चुअल FRP का बाईपास वीडियो भी बनाऊंगा, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉक यहाँ पे रिसेट हो गया, फॉर्मेट ओके हो गया और यहाँ पे mi account okay होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि FRP भी रिसेट हो चुका है। तो फाइनली फ़ोन ऑन हो जाएगा। ये देखिए मैं डाटा केबल से फ्रेंड निकाल देता हूँ। ये फ्रेंड मैंने फ़ोन को डाटा केबल से निकाल दिया है। अब हम फ़ोन को करते हैं ऑन और देखते हैं, आपको यहाँ पे बताते हैं कि आ, हमारा जो mi account था वो रिमूव हुआ कि नहीं। तो मैं फ़ोन को करता हूँ स्टार्ट। ये देखिए हमारा फ़ोन हो चुका है रिस्टार्ट, हमने इसको स्टार्ट कर दिया है। अब देखते हैं कि जो इसमें एम आई क्लाउड था वो रिमूव हुआ कि नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स जो इसमें प्रॉब्लम आती थी कि आप वापस से देखिए यहाँ पे वाइप डाटा हो रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे फॉर्मेट भी हुआ है, यहाँ पे हमारा mi account भी रिसेट हुआ है और यहाँ पे हमारा FRP reset भी हुआ है, जो कि मैं आपके सामने यहाँ पे लाइव कर रहा हूँ। फिर ये देखूंगा कि इसमें हम वाईफाई भी कनेक्ट करेंगे। wifi connect करने के बाद ये चेक करेंगे कि इसमें वापस से आ, हमारी mi account लग तो नहीं रही है। तो ये वीडियो आपके लिए अपडेट के रूप में है। इसका वीडियो मैंने टूल का सारा डिटेल, अब मैं यहाँ पे वीडियो इसके बनाते जाऊंगा आपको जैसा भी है सारा चीज़, सैमसंग का हो, नोकिया का हो, ओप्पो, वीवो जो हमारा मेन अभी चल रहा है, टेक्नो का भी, और जो भी है मैं यहाँ पे सारा चीज़ आपको करूँगा और आपको यहाँ पे सब कुछ प्रॉपर वे में समझ में आएगा फ्रेंड्स। ये मैं आपको फुल बताना चाहूँगा। तो ये भी थोड़ा सा बूटिंग में टाइम लगेगा क्योंकि ये फ़ोन हुआ है फॉर्मेट, तो अब इसमें थोड़ा सा वीडियो में आप बने रहें। तो बस मैं लाइव ही हूँ आपके साथ फ्रेंड्स। तो गाइज ये देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इजली तरीके से mi account remove हो गया है हंड्रेड परसेंट। ये UMT से भी हो जाता, मैं UMT से भी कर देता, बट फ्रेंड्स मैं ये दिखाना था कि जो टूल है ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है और वापस से wifi connect करने के बाद हमारा फिर से तो नहीं लग रहा है। तो चलिए हम करते हैं नेक्स्ट। मैं आपके सामने कर रहा हूँ लाइव फ्रेंड्स। यहाँ पे करते हैं इंडिया और इसमें हम करेंगे wifi connect. फ़ोन को चालू कर लेंगे और एक बार wifi connect कर लेंगे और ये श्योर हो जाएंगे कि इसमें वापस से तो नहीं लगता है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा फ्रेंड। यहाँ पे मैं इंडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि इसमें वाईफाई FRP भी फ्रेंड्स क्या हो चुकी है एक्चुअल में, रिमूव हो चुकी है, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं एफ आर पी और mi account दोनों ही रिमूव हुआ है। तो हम इसे अभी फ़िलहाल अभी wifi connect नहीं कर रहे हैं, कर दे रहे हैं स्किप। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को ओके, यहाँ पे ओके, यहाँ पे कर देना है नेक्स्ट। अगर इसमें एफ आर पी लगी होगी फ्रेंड तो ये लास्ट में जाने के बाद जैसे ही हम कंप्लीट प्रोसेस करेंगे तो फिर से बोल देगा कि वापस से आप इसमें गूगल अकाउंट को लगाइए। बट फिर भी मैं इसका नेक्स्ट वीडियो कभी भी आपको देखने को मिल जाएगा Redmi 8A के ऊपर F R P bypass without P C hundred percent job done. तो जस्ट ए सेकेंड यहाँ पे लिख रहा है फ्रेंड्स, और आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए लेकर के आता रहूँगा हमेशा। ये देख सकते हैं अब यहाँ पे कम्प्लीटली हो चुका है, सेटअप नाउ पे आ गया है। तो हम इसे करते हैं नेक्स्ट। अब ये इसमें एफ आर पी लगा होगा तो ये फ़ोन वापस से रिस्टार्ट हो जाएगा। वापी अगर नहीं एफ आर पी रिमूव हो गया होगा तो यहाँ पे ये फ़ोन ओपनली ओपन हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। और इस टूल के बारे में फिर से बताना चाहूँगा कि आपने वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में जाइए और वहाँ पे इस टूल के बारे में भी डिटेल आप देख लीजिए फ्रेंड्स। तो अब मैं हमेशा इस टूल के माध्यम से मैं शॉर्ट तरीके से करूँगा, क्योंकि मिरेकल भी एक अच्छा टूल है और यू एम टी भी एक अच्छा टूल है, और यहाँ पे मैं अनलॉक टूल यूज़ कर रहा हूँ। सैमसंग के लिए भी मैंने सारी चीज़ यहाँ पे आपको बताई हुई है। तो आप अब देखते हैं फ्रेंड्स कि ये हमारा काम होता है कि नहीं होता है। ये फाइनली अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, लोडिंग हो रहा है यहाँ पे। तो ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। हालांकि यहाँ पे हमारा जो mi account था वो हो चुका है, पर लास्ट में बस हमें एक चीज़ ये दिखानी है फ्रेंड्स कि इसमें wifi connect करना है, इसलिए आप थोड़ा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आते हैं कि wifi connect करिए फिर से ये वो। हमारे स्टूडेंट भी पूछते हैं सर anti Relock क्या किया जाए। तो ये एक सोल्यूशन है जो कि इस टूल से केवल एम आई नहीं, आप बहुत अच्छा टूल है। मैं इसके बारे में और भी फुल डिटेल और वीडियो ऐसे ही आपके लिए लेकर के लिए मैं आता रहूँगा फ्रेंड। तो ये देखिए फाइनली हमारा जॉब डन हो चुका है। ये वही फ़ोन है, मैं आपके सामने लाइव किया हूँ फ्रेंड्स। ये एफ आर पी भी हट गई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एफ आर पी भी रिमूव इसके साथ साथ हो गया है, और यहाँ पे mi account भी हट गया है। तो फटाक से आप बने रहे, मैं यहाँ पे इसका wifi connect कर देता हूँ। और wifi connect करने के बाद ये देखेंगे कि इसमें हमारा लगता है कि नहीं। तो ये देखिए हमने यहाँ पे वाईफाई अपना एक पासवर्ड डाल रहा हूँ। ये देखिए मैं इसमें पासवर्ड डाल देता हूँ। अब देखिए अब मैंने यहाँ पे वाईफाई पासवर्ड डाल दिया है। आपको यहाँ पे कनेक्टेड अभी दिखाई दे जाएगा फ्रेंड्स।
आ, शायद पासवर्ड गलत हो गया, नहीं कनेक्ट हो चुका है, ये हमारा फ़ोन कनेक्ट हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं wifi कनेक्टेड है। अब थोड़ा सा अभी और वेट कर लेते हैं, क्या पता इसमें वापस से wifi connect है, कहीं वापस से इसमें mi account ना लग जाए। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे ये फ़ोन है फ्रेंड, कोई भी वाईफाई नहीं लग रहा है। थोड़ा वीडियो बड़ा बना है, मैं प्रैक्टिकल वीडियो बनाया हूँ, बाकी हटने के लिए तो दो मिनट एक मिनट के अंदर ही हट गया है ये हमारा, इसलिए मैं डिटेल के साथ ये वीडियो आपके लिए बनाया हूँ। जैसा कि आप ये देख सकते हैं कोई भी mi account वापस से नहीं लगा है, जॉब डन हो चुका है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.